हेलो दोस्तों, makemyssc चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके साथ reasoning का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है Mathematical Reasoning। यदि आपने कोई भी एग्जाम दिया होगा तो आपने उसमें देखा होगा कि Mathematical Reasoning से इस चैप्टर से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। इसमें हम आंख और पैर संबंधित प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। किसी जानवरों में या फिर किसी जंगल में आपको आंखों की संख्या और पैरों की संख्या दी गई होगी, उसके आधार पर जानवरों की संख्या आपको ज्ञात करनी होगी। Mathematical Reasoning का आज पार्ट 5 है। तीन वीडियोस हमने केवल एज प्रॉब्लम पर बनाई है। यदि पुरानी वीडियोस आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Complete_Reasoning की प्लेलिस्ट मिल जाएगी या फिर Mathematical Reasoning की एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से जाकर आप Link पर क्लिक करके पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन, जिसमें हम आंख और पैर संबंधित प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं। इससे पुरानी वाली वीडियोस में 5-4 में हमने आंख और पैर संबंधित प्रश्न का एक और पार्ट डिस्कस किया है। तो यदि पुरानी वीडियोस आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बार विजिट जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं आज के कुछ बचे हुए प्रश्नों को। आपके सामने एक क्वेश्चन दिया गया है, आप एक बार इस क्वेश्चन को पढ़िए, खुद से करने की कोशिश कीजिए और बताइए इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन को हमने बताया था कि दो पैटर्न से करेंगे। इस प्रकार के क्वेश्चन का फिक्स पैटर्न होता है, एक तो आपका एलिगेशन मेथड होता है और एक इक्वेशन मेथड होता है। पिछली वाली वीडियोस में हमने दोनों पैटर्न बताए हैं। तो चलिए पहले आप क्वेश्चन को पढ़िए, खुद से करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद हम इस क्वेश्चन का सोल्यूशन बताते हैं। तो पहले हम प्रश्नों को पढ़ते हैं। एक आदमी ने अपने घर में कुछ बिल्लियां तथा कुछ कबूतर पाला है। ध्यान रखेंगे यहाँ बिल्लियां दिया गया है और यहाँ कबूतर दिया गया है। यदि उसके घर में पालतू जानवरों के पैरों की संख्या 450 होती है तथा आंखों की संख्या गणना करने पर हमें आंखों की संख्या कितनी प्राप्त होती है, 300 प्राप्त होती है, तो घर में कितनी बिल्लियां हैं? तो हमसे केवल बिल्लियों की संख्या पूछी गई है, आप दोनों भी ज्ञात कर सकते हैं। हमने आपसे बताया था या तो आपसे बिल्लियों की संख्या पूछ ली जाएगी या फिर कबूतरों की, या फिर दोनों की, या फिर दोनों का रेशियो आपसे पूछ लिया जाएगा। ठीक है, तो अब बताइए इसका पैटर्न क्या होगा। तो चलिए पहले हम इसके इक्वेशन मेथड से बनाते हैं। इक्वेशन मेथड से कैसे बनाएंगे हम आपको बताते हैं। तो पहले हम यहाँ क्या लिखेंगे, तो पहले हम यहाँ यहाँ लिखते हैं कबूतर। पहले हम यहाँ कबूतरों को बनाते हैं, उसके बाद से फिर बिल्लियों को बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ हमने लिखा कैट, ठीक, यहाँ हमने लिखा कैट, और कैट को हम किससे डिनोट करेंगे, तो यहाँ आप लिखिए कैट को, और कैट को आप डिनोट कीजिए एक्स से। ठीक है, यहां तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, सी से आपका कैट है। ठीक, उसके बाद से आता है आपका कबूतर, तो कबूतर आपको पी से दर्शाएंगे, पीजन, और इसको हम वाई से डिनोट करते हैं। इतना बात का आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो आपको पास जो कैट है, कैट के कितने पैर होते हैं? तो यहाँ देखिए कैट के पैरों की संख्या आपकी चार होती है और जो कबूतर है उसके पैरों की संख्या आपकी कितनी होती है? तो कबूतर के पैरों की संख्या आपकी दो होती है। ये इतना तक हो गया। उसके बाद आगे बढ़िए, यहाँ जो आपकी बिल्ली है तो बिल्ली के जो आंखों की संख्या होती है कितनी होती है? तो बिल्ली के आंखों की संख्या आपकी दो होती है। और उसके बाद से आपका आता है कबूतर। यहाँ कबूतर के भी आंखों की संख्या आपकी दो ही होती है। यहाँ तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ तक हमने आपको जो बताया एकदम सिंपल पैटर्न था, इसमें कुछ भी नहीं है। यहाँ तक कोई भी कंफ्यूजन नहीं हो पा होनी चाहिए, तभी आप आगे के सवालों को सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ देखिए कैट, कैट हमने लिया, कैट के कितने पैर? चार पैर। यहाँ पिजन हमने लिया, पिजन के कितने पैर? दो पैर। और बिल्ली की आपकी दो आंखें और कबूतर की भी आपकी कितनी आंखें? कबूतर की भी आपकी दो आंखें। तो अब हम क्या बनाएंगे? तो अब हम सबसे पहले जो काम करेंगे वो है इक्वेशन बनाएंगे। इक्वेशन हम बनाएंगे कैसे? तो यहाँ देखिए बिल्लियां कितनी है? एक्स। पैर कितने हैं? फोर। तो मतलब टोटल बिल्लियों के आपके पैर कितने हो जाने चाहिए? तो टोटल बिल्लियों के आपके पैर कितने हो जाने चाहिए? Four x. यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद से हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए आपके कबूतर कितने हैं? वाई। और एक कबूतर के कितने पैर? दो पैर। मतलब टोटल कबूतरों के पास आपके पैरों की संख्या कितनी होनी चाहिए? Two Y. और हमें टोटल पैरों की संख्या दी कितनी गई है? तो यहाँ देखिए यदि हम पैरों की गणना करते हैं तो उनकी संख्या कितनी प्राप्त होती है? तो 450 प्राप्त होती है, ठीक है। तो हम यहां लिखेंगे 450। इतना तक कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ देखिए आपकी बिल्लियों की आंखें कितनी है? तो बिल्लियों की आंखें आपकी दो हैं यहाँ, ठीक है। तो हमने यहाँ लिखा टू एक्स टोटल बिल्लियों की आंखें। उसके बाद से कबूतरों की आंखें दो, तो मतलब टोटल कबूतरों की आंखें आपकी टू आई। और टोटल हमें दिया क्या कितनी गया है आंखें? तो यहाँ देखिए आंखों की गणना करने पर हमें उनकी संख्या 300 प्राप्त होती है। तो मतलब यहाँ हमें 300 पुट करना है। यहां तक आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब यहां हम क्या करेंगे? तो अब यहां आपको सिंपल और सिंपल इक्वेशन को सॉल्व कर लेना है। इक्वेशन को सॉल्व कर लेने से ही हमारा मान आ जाएगा। यहां हम घटा देते हैं समीकरण एक में से समीकरण दो को, यहां आपका कट जाएगा और यहां आपका बचेगा टू एक्स बराबर एक सौ पचास और एक्स बराबर आपका मान आना चाहिए पचहत्तर, ठीक है। इतने में आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहां देखिए ध्यान से देखने पर हमें रेशियो यहां कितना मिल रहा है, तो रेशियो हमें वन रेशियो वन मिल रहा है। कैसे? यहां देखिए हम x का मान यहां पुट करेंगे तो हमारा टू एक्स होता है तो कितना हो जाएगा? एक सौ पचास हो जाएगा। जब एक सौ पचास हो गया तो यहां आपका एक सौ पचास प्लस टू आई बराबर 300। तो टू वाई बराबर आपका कितना हो जाएगा यहाँ से, तो टू वाई बराबर आपका यहाँ से देखिए हो जाएगा 150। और पुनः जब हम y का मान यहाँ से निकालेंगे तो हमारा y बराबर यहाँ कितना आ जाना चाहिए, y बराबर हमारा 75 आ जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। कैसे किया हमने आपको समझ में आएगा। एक बार हम आपको फिर से बता देते हैं, ध्यान से देखिए बस हमने सवालों का अप्रोच किस प्रकार से लिया। तो यहाँ आपका जो बिल्ली है वो भी 75 है और उसके बाद से जो कबूतर है आपका वो भी 75 है, वन रेशियो वन में है, ठीक है। हम आपको बता देते हैं एक बार हमने कैसे कि यहाँ देखिए हमने बिल्लियों को माना एक्स, कबूतर को माना हमने वाई। आपकी किसी भी बिल्ली को देखे होंगे तो उसके पैर कितने होते हैं, चार होते हैं, तो फोर एक्स कुल बिल्लियों के पैर चार। कबूतरों के पैर कितने होते हैं, तो कबूतरों के पैर दो होते हैं, टोटल कबूतरों के पैर टू आई। और इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो हमें कुल पैरों की संख्या मिल जाती है। और कुल पैरों की संख्या आपकी कितनी है, तो कुल पैरों की संख्या 450 है। अब उसके बाद से आइए, आंखों की कब बिल्लियों की भी दो आंखें और कबूतर की भी दो आंखें, two x plus two y बराबर आपका तीन सौ आ गया। अब आप सिंपली घटा लीजिए तो x बराबर पचहत्तर और x का मान पुट कर दीजिए तो y बराबर भी पचहत्तर आपका आ जाता है, ठीक है। तो यहां तक आपको समझ में आएगा। रेशियो यदि आपसे पूछा जाए तो वन रेशियो वन, बिल्लियों की संख्या आपसे पूछी है तो पचहत्तर और कबूतरों की संख्या आपसे पूछी गई होती तो कितना आता, पचहत्तर, ठीक है। तो चलिए इसको हम पहले अब इसको हमने मेथड से किया, इक्वेशन मेथड से, अब इसको हम करते हैं जो एलिगेशन मेथड होता है, तो एलिगेशन मेथड से इसको बनाते हैं और देखते हैं एलिगेशन मेथड से इस प्रकार के सवालों का अप्रोच क्या होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसे हम बनाएंगे एलिगेशन मेथड से, हमें जो मान दिया गया है उस आधार पर हम इनके मानों को ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो अब इससे एलिगेशन मेथड से ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे कैट, ठीक है, हमने कैट लिख दिया। उसके बाद से कबूतर हम लिखेंगे पीजन, ठीक है। अब उसके बाद से हमें क्या करना है, तो हमें पैरों की संख्या लेनी है। आपकी जो कैट है, जो आपके पास बिल्लियां हैं, उनके पैर कितने होते हैं, तो बिल्लियों के आपके चार पैर होते हैं और कबूतर के आपके कितने पैर होते हैं, दो पैर। एक बात ध्यान रखेंगे, यहां हम ले रहे हैं तो वही मान लेंगे जो एक दूसरे से भिन्न हो। यदि हम आंख लेते हैं तो दोनों आंखों की संख्या बराबर हो जाएगी, अतः हम रेशियो निकालने में हमारा मान गलत आ जाएगा, ठीक है। यहाँ हम पैरों की संख्या ही लेते हैं और यहां हमने पैरों की संख्या ली तो यहां भी पैरों की संख्या लेंगे, दोनों जगह पैरों की संख्या ही लेते हैं। और उसके बाद से आपका एलिगेशन मेथड कहता है कि बीच में आपका औसत पैरों की संख्या या फिर यहां जो मान है, यहां जो मान है, इन दोनों मानों का औसत बीच में होना चाहिए, जो क्वेश्चन में हमें दिया नहीं गया है। तो प्रश्न में हमें दिया तो गया नहीं है, तो हम ज्ञात कैसे करेंगे। तो देखिए हम आपको बताते हैं कि अप्रोच हमारी क्या होनी चाहिए। यहां देखिए, पैरों की गणना करने पर 450 होती है तथा आंखों की गणना करने पर कितना होती है, 300। तो एक बात बताइए, किसी भी व्यक्ति के पास या फिर किसी भी जानवर के पास मैक्सिमम आंखों की संख्या कितनी होती है, तो मैक्सिमम आंखों की संख्या 2 होती है। और टोटल आंखें कितनी दी गई हैं, तो टोटल यदि आंखें हमारे पास 300 दी गई हैं और मैक्सिमम आंख 2 ही होती हैं, तो यदि हम इसमें 2 से भाग देते हैं तो हमारे पास टोटल जानवर कितने आने चाहिए, तो मतलब 150 जानवर हैं। इतना तो कंफर्म हो गया कि उस आदमी के घर में कबूतर और बिल्लियों को मिलाकर 150 जानवर हैं। अब हम क्या करेंगे, तो औसत पैरों की संख्या कैसे निकालेंगे? तो यहां देखिए आपके पास कुल पैरों की संख्या कितनी दी गई है, तो कुल पैरों की संख्या आपके पास दी गई है 450, ठीक है, 450 और बटे में कितने लगाएंगे, तो कुल जानवर कितने हैं, तो कुल जानवर आपके 150 हैं। एक बात बताइए, औसत हम निकालते कैसे, तो ध्यान दीजिएगा औसत हम निकालते कैसे हैं, जैसे एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार का औसत निकालना है तो हम कैसे निकालते हैं, अंकों का योग एक दो तीन चार का औसत निकालना है तो हमें क्या करते हैं, तो अंकों का योग एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार अब बटे कुल अंक, कुल अंक कितने हैं, तो कुल अंक चार हैं। यहां तक समझ में आया? तो यहां भी हमने वही लिया है कि पैरों का योग बटे कुल जानवर, ठीक है। तो यहां तक आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब सिंपली हमें यहां डिवाइड इसको कर देंगे ताकि हमारा मान जो है वो आ सके। यहां हमारा मान कितना आ जा रहा है, तो यहां हमारा मान आ जा रहा है तीन, ठीक है। तो बीच में हम यहां अब तीन पुट कर देंगे। अब यहां हमें कुछ भी नहीं करना है, हमारा मान आ चुका है, बस थोड़े से सोल्यूशन के साथ हमको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो अब बताइए, इसमें से आप इसको घटा दीजिए, जो बड़ा है उसमें से ही घटाते हैं, इसमें ऋणात्मक मान एलिगेशन में नहीं लेते हैं। चार में से तीन घटा दीजिए, आपका मान कितना आ गया, एक आ गया, और तीन में से दो घटा दीजिए, आपका मान एक आ गया। वन रेशियो वन के क्रम में आ गए। तो अब बताइए इससे आगे हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए यहां वन रेशियो वन में आया, मतलब जितने कबूतर हैं उतनी बिल्लियां हैं, यहां तक तो कंफर्म हो गया। लेकिन कबूतर प्लस बिल्लियों को मिलाकर आपकी संख्या कितनी है, तो कबूतर प्लस बिल्लियों को मिलाकर हमारी संख्या है 150, और यहां कबूतर प्लस बिल्लियों को मिलाकर हमारी संख्या कितनी है, तो यहां कबूतर प्लस बिल्लियों को मिलाकर हमारी संख्या है दो। तो दो आपको कितने का रिप्रेजेंट करेगा, तो दो आपका रिप्रेजेंट करेगा 150 को, वन रिप्रेजेंट करेगा 75 को। मतलब आपके जो पास कबूतर हैं वो भी 75 हैं, आपके पास जो बिल्लियां हैं वो भी 75 हैं, ठीक है। तो ये था आपका एलिगेशन मेथड जो सबसे बेस्ट है। यदि आपका अप्रोच क्लियर है, यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो इस प्रकार के सवालों को आप दो से तीन सेकंड में बना ले जाएंगे। यदि आपको समय लगता है तो कोई दिक्कत नहीं, कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस होते हैं जिसमें कम समय लगता है, यदि डाइस आपने पढ़ा है या फिर फाइंड मिसिंग नंबर, इस प्रकार के सवालों का अप्रोच दो से तीन सेकंड में आसानी से हल हो सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम देखेंगे कैसे किया हमने। तो यहाँ देखिए आपने यहाँ कबू कैट बिल्ली लिखा, फिर यहाँ आपने कबूतर लिखा, पैरों की संख्या आपने लिखी और बीच में औसत पैरों की संख्या लिखी। औसत पैरों की संख्या हमने कैसे निकाला यहाँ से आप देख सकते हैं। और उसके बाद से वन रेशियो वन में आ गया टोटल तीन, टोटल कितने हैं आपके 150, तो 75 75 दोनों हैं, इतना तो आपका कंफर्म हो गया, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपके सामने दिया गया है। आप एक बार इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, अप्रोच क्या है इस बार इसको खुद से करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद से हम इसका सोल्यूशन बताते हैं कि कैसे इस प्रकार के सवालों को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन हम कैसे करेंगे। ध्यान रखेंगे हमने Mathematical Reasoning से पहले dice, find missing number, number series तथा ऑर्डर एंड रैंकिंग पूरे एक विस्तृत पैटर्न पर डिस्कस किया है। अलग-अलग, जैसे आपको डाइस की एक अलग से प्लेलिस्ट, फाइंड मिसिंग नंबर की एक अलग से प्लेलिस्ट, नंबर सीरीज और ऑर्डर एंड रैंकिंग की एक अलग-अलग से प्लेलिस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको एक Complete Reasoning की भी प्लेलिस्ट मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पहले कि इस क्वेश्चन का सोल्यूशन कैसे होगा। आपके सामने जो क्वेश्चन दिया गया है इसका बताइए पैटर्न क्या है या फिर अप्रोच क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो पहले हम इसे इक्वेशन मेथड से बनाने की कोशिश करते हैं, उसके बाद से हम इसे किससे बनाएंगे, तो उसके बाद से हम इसको एलिगेशन मेथड से बनाएंगे। दोस्त अब यहाँ बताइए आपने, तो यहाँ आप पहले हिरन को लेते हैं, ये पहले हम प्रश्नों को पढ़ते हैं। एक जंगल में केवल हिरन और मोर रहते हैं। यदि जंगल में पैरों की संख्या गिनते हैं तो हमें 100 प्राप्त होती है, और यदि हम आंखों की संख्या गिनते हैं तो आंखों की संख्या हमें कितनी प्राप्त होती है, 60 प्राप्त होती है। तो जंगल में हिरण और मोर बताइए कितने कितने हैं, ठीक है। तो यहाँ चलिए देखते हैं इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पहले हमने लिखा, आप पहले यहाँ हिरण को लिख दीजिए, तो हम इसे हिरण को हम डी से बनाते हैं, डियर मतलब हिरण। तो हम पहले यहाँ हिरण को बनाते हैं, हमने डी लिखा, और हिरण को हम डिनोट कैसे करते हैं, तो हिरण को हम एक्स से डिनोट करते हैं, ये मान लीजिए, ठीक है। और उसके बाद से आपका मोर आया तो यहाँ आप पिकॉक लिखिए, और इसे आप किसे डिनोट करेंगे, तो आप इसे वाई से डिनोट कर लीजिए, सवालों को सॉल्व करने में आसानी होगी, ठीक है। अब आगे बढ़िए, हम आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। आपके पास हिरण के पैरों की संख्या आपकी कितनी होनी चाहिए, तो हिरण के 4 पैर, और यदि आपसे मोर के पैरों की संख्या पूछी जाए तो मोर के आपके कितने पैर होंगे, तो मोर के आपके 2 ही पैर होने चाहिए। यहां तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आपके पास हिरन की आंखें कितनी हैं, हिरन की यदि आंखें आपसे पूछी जाए तो हिरन की आंखें आप 2 बताएंगे, ठीक है। और यदि आपसे मोर की आंखें पूछी जाए तो मोर की आंखें भी आप 2 ही बताएंगे, क्योंकि आंखों की संख्या सभी के पास समान रहती है, ठीक है। यहां तक कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं, हम आपको अप्रोच बताते हैं कि कैसे इस प्रकार के सवालों का अप्रोच करेंगे हम। तो यहां देखिए आपके पास हिरण टोटल है कितने, तो आपके पास टोटल हिरण है एक्स, और एक हिरण के पास 4 पैर, मतलब कुल हिरणों के पास पैरों की संख्या आपके पास कितनी हो गई, तो कुल हिरणों के पास पैरों की संख्या आपकी चार एक्स हो गई। यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आप सवालों को एक एक करके क्रम से समझते चलेंगे ताकि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं हो। यहां देखिए आपके पास मोर कितने हैं, तो मोर आपके पास वाई है, और एक मोर के पास कितने पैर होते हैं, 2 पैर, अतः कुल मोरों के पास पैरों की संख्या आपकी कितनी हो जाएगी, तो टू वाई हो जाएगी। यहां तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अभी एक बात हमें बताइए, कुल पैरों की संख्या आपको दी कितनी गई है, four x plus two Y आपकी क्या है, कुल पैरों की संख्या। लेकिन कुल पैरों की संख्या यहां देखिए, जंगल में पैर गिनते हैं तो हमें 100 प्राप्त होते हैं, मतलब कुल पैरों की संख्या हमें 100 दी गई है। यहां तक तो कंफर्म है, ठीक है। अब आगे बढ़िए, आगे बढ़ते हैं तो इस क्रम में बढ़ेंगे। यहां देखिए हमारे पास एक्स जो हिरन है और उनके पास भी दो आंखें, और वाई मोर है उनके पास भी दो आंखें, मतलब two x plus two y बराबर कुल आंखों की संख्या आपकी हो जाएगी two x plus two y. और कुल आंखों की संख्या आपको वास्तव में दी कितनी गई है, तो यहां देखिए कितनी दी गई है, 60 दी गई है। अब आप इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए, सिंपली कुछ नहीं करना है, आपका मान आ जाएगा। यहां से आप घटा दीजिए, यहां आपका कट जाएगा, यहां आपका आएगा टू एक्स, टू एक्स बराबर आपका चालीस, एक्स बराबर आपका आ जाएगा बीस, एक्स बराबर आपका बीस आ गया। एक्स आपने किसे माना है, तो एक्स आपने हिरनों को माना है, मतलब आपके जंगल में टोटल बीस हिरन है, ये तो कंफर्म हो गया। अब y निकालिए, y कैसे निकालेंगे, तो ये x का वैल्यू यहां पुट कर दीजिए, बीस दुनिया आपका कितना हो गया, तो बीस दुनिया आपका हो गया चालीस, और साठ में से चालीस घटाएंगे तो आपका मान आ जाएगा बीस, तो y बराबर आपका कितना हो जाएगा बीस बटे टू, मतलब आपका मान y बराबर कितना आ गया, तो y बराबर आपका दस आ गया। मतलब आपके पास मोर कितने हैं, मोर आपके पास दस हैं और हिरन आपके पास बीस हैं, ठीक है। तो आप इक्वेशन मेथड से भी यदि आपका अप्रोच क्लियर है तो दो से तीन सेकंड में आप सवालों को बना ले जाएंगे। तो चलिए इसका एलिगेशन मेथड देखते हैं। एलिगेशन मेथड वैसे तो सबसे बेस्ट है, तो पहले हम एलिगेशन मेथड ही देखते हैं, एलिगेशन मेथड का हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए एलिगेशन मेथड से सॉल्व करते हैं। यहाँ आप पहले डियर को लिख दीजिए, ठीक है, आप पहले यहाँ हिरन को लिख दीजिए, तो यहाँ हमने हिरन को बिठा दिया, उसके बाद से हम यहाँ बिठा देते हैं पीकॉक को, ठीक है। हिरन के पास कितने पैर, तो पहले आप हिरन के पैरों की संख्या हमें बताइए, तो हिरन के पास हमने चार पैर माना। अब आपके पास मोर के पास कितने पैर, तो मोर के पास दो पैर, और बीच में हम क्या लिखेंगे, पिछली वीडियो से ही हम आपको बता रहे हैं कि यदि यहां पैर लिखे हैं, यहां पैर लिखे हैं, तो प्रश्न में हम किसी भी तरह से ज्ञात करना पड़ेगा औसत पैरों की संख्या, ठीक। तो औसत पैरों की संख्या हम कैसे ज्ञात करेंगे, यहां देखिए आपको दिया गया है आंखों की संख्या साठ प्राप्त होती है, किसी भी जानवर के पास मैक्सिमम दो आंखें ही होती है, इतना तो कंफर्म है। यदि दो आंखें होती हैं तो साठ आंखें हैं और एक आदमी के पास दो आंखें, मतलब जंगल में कितने लोग हैं, तो जंगल में आपके जानवर तीस जानवर हैं। यहां तक आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और टोटल पैर कितने हैं, तो पैरों की संख्या गिनने पर हमें सौ प्राप्त होती है और इसमें हम तीस से भाग दे देंगे तो औसत पैरों की संख्या कैसे, तो पैरों की कुल संख्याओं का योग प्लस जानवरों की संख्या, जानवर आपके पास तीस हैं तो यहां से आप निकाल लीजिए, आपका मान आ जाएगा दस बटे तीन। मतलब बीच में हमें कितना पुट करना पड़ेगा, तो बीच में हमें यहां दस बाई तीन पुट करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहां घटाइए, आप कैसे मानों को हम घटाते हैं, या आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो अब पहले हम आपको बताते हैं जो बड़ा मान होता है उसी में से छोटा घटाते हैं, और ध्यान रखेंगे एलिगेशन में ऋणात्मक कभी भी नहीं लेते हैं, ठीक है।
तो अब यहाँ घटाएंगे आप दो माइनस दस बटे तीन या फिर दस बटे तीन माइनस दो, किसी भी तरह से घटा लेंगे, लेकिन हमें ऋणात्मक मान नहीं लेना है, ठीक है। तो यहाँ जब हम घटाते हैं तो हमारा मान कितना आता है, तो यहाँ देखिए जब हम घटाएंगे दो माइनस दस बटे तीन, दो तिया छः, छः माइनस दस बटे तीन, तो माइनस चार बटे तीन आपका मान आ जाएगा। तो यहाँ हम डायरेक्ट माइनस चार बटे तीन लिख देते हैं, लेकिन हमने आपसे कहा था कि हम ऋणात्मक नहीं लेंगे, तो यहाँ हम कितना लिखेंगे, तो यहाँ हम आपका चार बटे तीन लिखेंगे। ध्यान रखेंगे हम एलिगेशन में ऋणात्मक मानक को नहीं लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ घटा दीजिए आप चार माइनस दस बटे तीन, तो चार माइनस दस बटे तीन, चार तिया बारह, ठीक है, तो बारह माइनस दस दो बटे तीन आपका मान आ जाएगा। तो यहाँ हम डायरेक्ट कितना लिख देंगे, तो यहाँ हम लिख देंगे दो बटे तीन। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन, यहाँ तक आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब आप सिंपली रेशियो निकाल लीजिए, रेशियो का ही अब यहाँ बस काम है आपका। यहाँ से यहाँ कटा दीजिए, दो एक करने दो और दो दूनी आपका हो गया चार, मतलब दो रेशियो वन आपका आ रहा है। यहाँ इसको हम थोड़ा क्लियर करके यहाँ दो रेशियो वन डायरेक्ट लिख देते हैं, उसके बाद हम आगे की अप्रोच आपको बताते हैं। यहाँ आपका कितना आ गया, तो दो रेशियो वन, ठीक है। अब एक बात हमें आपको बताइए, यहाँ आपको हिरन और मोर टोटल हैं कितने, देखिए हमने यहां से निकाला साठ आंख हैं और दो से भाग दिया, मतलब जंगल में कुल तीस जानवर, मतलब हिरन और मोर कुल मिलाकर यदि हिरन और मोरों को हम योग करते हैं तो हमारे पास कितना आता है, तीस आता है। यहां तक कंफर्म है। तो एक बात आप हमें बताइए, यदि हिरन और मोर का योग करते हैं तो वास्तव में हमें प्राप्त हो रहा है तीस, लेकिन यहाँ ये तो आपका हिरन है, ये मोर है, इन दोनों का योग करने पर हमें तीन प्राप्त होता है, लेकिन वास्तव में ये हैं कितने, वास्तव में ये तीस हैं। तो आप वन बराबर ज्ञात कर लेंगे, कितना आ गया आपका वन बराबर दस, मतलब आपके पास मोर कितने हैं, तो मोर आप यहां से ज्ञात कर लीजिए, मोर हमारे पास हैं दस और आपके पास जो हिरन है, हिरन कितने हैं, तो दो यूनिट आपको बीस को रिप्रेजेंट करेगा, मतलब आपके पास हिरण बीस है और मोर आपके पास दस है। आप इस प्रकार से रेशियो भी ज्ञात कर सकते हैं, अलग-अलग हिरन तथा मोर के मानों को भी ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें तथा इसी प्रकार reasoning से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट सेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम अपने चैनल पर Complete_Reasoning आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। हर चैप्टर पर कम से कम सौ डेढ़ सौ प्रश्नों को करेंगे, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर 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 शामिल होंगे। तो चलिए आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।